हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है कि RRB group D की वैकेंसी 2019 के अंदर आई हुई थी और इसकी एग्जाम जो है वो 2022 के अंदर होने वाली है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले कि टॉप फाइव जो है वो मीडियम Zone कौन से हैं जहां से आप फॉर्म भरे हैं। तो फ्रेंड्स, आपका कट ऑफ क्या रहने वाला है। तो सबसे पहले ये बताने से, Expected cutt off बताने से पहले मैं बता देता हूँ कि इन पाँच जोनों से आपका फॉर्म जो है वो कितना फिलअप हुआ है और पर सीट कंपटीशन क्या रहने वाला है। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को एक बार स्टार्ट करते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं बात कर लेता हूँ न्यू दिल्ली की। तो न्यू दिल्ली के अंदर से उन्नीस लाख तीन हज़ार सात सौ उनतीस फॉर्म फिलअप हुए हैं और यहाँ से टोटल वैकेंसी जो है वो तेरह हज़ार एक सौ तिरपन है। पर सीट कंपटीशन की बात करें तो एक सौ चवालीस है। जबलपुर फ्रेंड्स, यहाँ से आपका जो है वो पाँच लाख अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ नवासी फॉर्म फिलअप हुए हैं और टोटल वैकेंसी जो है वो चार हज़ार उन्नीस है। पर सीट कंपटीशन जो है वो एक सौ इकतीस है। वहीं भुवनेश्वर की बात करें तो तीन लाख अट्ठारह हज़ार तिरपन और टोटल फॉर्म टोटल सीट जो है वो दो हज़ार पाँच सौ पचपन है। पर सीट कंपटीशन को देखें तो एक सौ चौबीस है। वहीं गुवाहाटी को देखें तो तीन लाख बावन हज़ार आठ सौ चौदह फॉर्म फिलअप हुए हैं, जबकि सीट यहाँ से अट्ठाईस सौ चौरानवे है और पर सीट कंपटीशन जो है फ्रेंड्स वो एक सौ बाईस है। अब बात कर लेते हैं कोलकाता के। तो कोलकाता से टोटल जो है वो ग्यारह लाख चौंसठ हज़ार छः सौ बेरासी फॉर्म फिलअप हुए हैं, जबकि फ्रेंड्स सीट यहाँ से देखें तो दस हज़ार आठ सौ तिहत्तर है, जबकि पर सीट कंपटीशन को देखें तो यहाँ से आपका एक सौ सात जो है वो पर सीट कंपटीशन है। हालांकि फ्रेंड्स ये सब में देखिए उस टाइम जब फॉर्म फिलअप हो रहा तो बहुत सारे फेक रजिस्ट्रेशन भी हुए हैं, तो ये कंपटीशन जो है वो आगे पीछे जो है वो दो चार मार्क्स का जो है दो चार कैंडिडेट का पीछे हो सकता है। पर फिर भी फ्रेंड्स एक बार कट ऑफ को हम बता देते हैं कि कितना कट ऑफ आपका जाने वाला है। और फ्रेंड्स इसी के आप आसपास जो है आपका कट ऑफ रहने वाला है। आपको बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा बहुत प्रिपरेशन करते रहना है। मैंने प्रिपरेशन से संबंधित वीडियो भी अपलोड कर दिया है कि आपको क्या पढ़ना है, आप वो हंड्रेड परसेंट पढ़ लेंगे फ्रेंड्स, आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोकने वाला है। तो चलिए मैं आपको कट ऑफ यहाँ से बता देता हूँ कि कितना जाने वाला है। तो फ्रेंड्स देखिए, यदि आप जनरल कैटेगरी से हैं और जनरल कैटेगरी से होने के बाद यदि आप नॉर्मलाइज स्कोर 65 टू 70 कर लेते हैं नॉर्मलाइज स्कोर, तो आपका मैक्सिमम चांस है कि फाइनल मेरिट में आपका नाम आ जाएगा। देखिए मैं फिजिकल की बात नहीं कर रहा हूँ, फिजिकल में तो आपका 65 से लो भी है तब भी आ जाएगा, बट फाइनल मेरिट में जो है वो 65 टू 70 के बीच में आ जाता है तो हो जाएगा। वहीं ओबीसी कैंडिडेट हैं आप, तो ऐसी स्थिति में यदि आपका 62 लेकर के 65 है तो आपका फाइनल मेरिट के अंदर नाम आने की बहुत अधिक पॉसिबिलिटी बनती है। वहीं एससी कैंडिडेट को देखें फ्रेंड्स, तो एससी के अंदर यदि आप 55 से लेकर के 60 के बीच में आपका मार्क्स आ जा रहा है, नॉर्मलाइज मार्क्स की बात कर रहे हैं, तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। जबकि एसटी कैंडिडेट हैं तो उनका 50 से लेकर के 55 जो है वो मैक्सिमम चांस रहेगा कि इनका सिलेक्शन हो जाएगा। तो फ्रेंड्स यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, इसे दोस्तों तक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।